Welcome back dear students. आज हम सिंगल लिंक लिस्ट में डिस्प्ले फंक्शन को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने सिंगल लिंक लिस्ट क्रिएट करने का फंक्शन देखा था, जिसमें हमने पूरा c++ का कोड देखा था। एंड मेरा मोटो है कि आप लोग जब भी कोई प्रोग्रामिंग सीखते हैं तो आपको हर स्टेटमेंट जो हमने लिखा है वो स्टेटमेंट का क्या मीनिंग है, क्यों लिखा है और कैसे एग्जीक्यूट होगा, ये चीज़ आप समझें, ताकि आपको कभी भी कोडिंग को भी रटना ना पड़े, आप अपने तरफ से लॉजिक्स लगा पाएँ। ठीक है, तो इसलिए हम हर स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करके देखेंगे और पर्टिकुलर लाइन हमने क्यों लिखी है वो भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर दो लिस्ट ले रखी है। एक लिंक लिस्ट ली है एम्प्टी। एम्प्टी है मतलब कि जो स्टार्ट वाला जो पॉइंटर है हमारा एक्सटर्नल पॉइंटर, उसके अंदर नल लिखा हुआ है। दूसरा केस है जहां पर मैंने एक लिंक लिस्ट ली है और ये जो लिस्ट है ये एम्प्टी नहीं है, इसमें तीन नोड्स दिए हुए हैं जिनमें फर्स्ट पार्ट में डेटा है एंड सेकेंड सेकेंड पार्ट में नेक्स्ट वाले नोड का जो एड्रेस है वो लिखा हुआ है। देखिए, जैसे इसमें 2010 लिखा हुआ है जो इसका एड्रेस है, इसमें 3000 लिखा हुआ है जो नेक्स्ट नोड का एड्रेस है, और इसमें नल लिखा हुआ है क्योंकि इसके बाद कोई भी नोड एग्जिस्ट ही नहीं करता। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले वॉइड डिस्प्ले, ये हमारे फंक्शन का नाम है। ये कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करता, इसलिए यहाँ पर वॉइड लिखा हुआ है। नेक्स्ट, अब हम फंक्शन में आ गए। जैसा कि हम क्यू और स्टेक में चेक करते थे कि कहीं एम्प्टी तो नहीं है, तो वही चीज हम यहाँ पर भी चेक करेंगे। यदि एलिमेंट्स डिस्प्ले करना है, इट मे बी पॉसिबल कि लिस्ट ही एम्प्टी हो यदि, तो फिर आपको एलिमेंट्स डिस्प्ले करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो हमने जो कंडीशन लगाई वो क्या थी, यदि स्टार्ट नल के इक्वल हो, ये कंपैरिजन operator है हमारा इक्वल इक्वल, ठीक है। सो स्टार्ट को कंपेयर किया नल से, इस वाली कंडीशन में क्या होगा, ये इस वाले लिंक लिस्ट के केस में start equals to null true हो जाएगा कंपैरिजन। तो जैसे ही ये ट्रू होगा तो यहाँ पर हम प्रिंट करवा देंगे लिस्ट एम्प्टी और हम एल्स पार्ट में जाएंगे ही नहीं, ठीक, और सीधे कंपाइलर बाहर आ जाएगा। दूसरा केस, जब हमने अगर डिस्प्ले फंक्शन कॉल किया है और लिंक लिस्ट हमारी कुछ इस टाइप की है, मतलब जिसमें बेसिकली जो स्टार्ट है उसमें नल वैल्यू नहीं है, इंस्टेड इसमें कोई एड्रेस है, राइट। और स्टार्ट में हमेशा किस नोड का एड्रेस होता है, फर्स्ट नोड का, ये आपको ध्यान रखना। स्टार्ट हमेशा फर्स्ट नोड को पॉइंट करता है और उसके बाद में सभी नोड्स के नेक्स्ट पार्ट में जाकर के नेक्स्ट वाले नोड का एड्रेस मिलता जाता है हमें। तो अब हम इस केस के लिए वापस आए इस फंक्शन के पास। अब स्टार्ट इक्वल इक्वल नल यहाँ पर फॉल्स हो गया। जब ये फॉल्स हुआ तो आप जो एग्जीक्यूशन है हमारा कंट्रोल वो एल्स पार्ट में आएगा। एल्स में जब हम यहाँ पर आए तो देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, टेम्प इक्वल्स टू स्टार्ट।
मतलब असाइनमेंट operator, और असाइनमेंट किधर से किधर होता है, लेफ्ट साइड की जो भी वैल्यू होगी वो इस वाले में असाइन हो जाएगी। टेम्प भी हमारा एक पॉइंटर वेरिएबल है, राइट। सो टेम्प यहाँ आ जाएगा। स्टार्ट में क्या था 2000, टेम्प में भी हो जाएगा 2000। टेम्प आ गया यहाँ पर। अब क्या करना है, अब टेम्प हमको बताता जाएगा कि नोड कहाँ तक एग्जिस्ट करता है। तो अब हम टेम्प से इस एड्रेस को जब एक्सेस कर पा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, इसके इन्फो पार्ट को प्रिंट करवा लेंगे और इसके नेक्स्ट पार्ट से हम नेक्स्ट वाले नोड पे जाएंगे। ऐसा कब तक होगा, जब तक कि उसको नेक्स्ट में नल नहीं मिल जाता, ठीक है। तो यही चीज हमने यहाँ चेक की। देखिए स्टार्ट को टेम्प में डाल दिया तो टेम्प में आ गया 2000। अब हमने देखा कि ये लूप चलाना है, वाइल लूप, कब तक, जब तक कि temp not equal to null हो। तो देखिए टेम्प में अभी क्या है 2000 और 2000 is not equals to null, yes condition true हो गई। जब ये कंडीशन ट्रू हुई तो हम आ गए इस वाइल लूप के अंदर। यहाँ आए स्लैश टी मतलब टैब मिला, यहाँ पर टेम्प का इन्फो, तो अभी टेम्प कहाँ है, यहाँ पर, इसका इन्फो क्या है 5, तो 5 प्रिंट होगा। फिर अब देखिए फॉर लूप में तो हम आई को एक से इंक्रीमेंट करते थे क्योंकि अरे की मेमोरी लोकेशन कंटिन्यू रहती थी, लेकिन यहाँ पर क्या है, मेमोरी लोकेशन कहाँ से मिलेगी, इससे। तो अब क्या करें, temp equals to temp next, मतलब टेम्प में अब कौन सा एड्रेस आ जाना चाहिए, बाद वाले नोड का। कैसे आएगा, जब टेम्प में हम उसके ही नेक्स्ट पॉइंटर की वैल्यू इनिशियलाइज करवा दें। तो लिखा है temp equals to temp next, तो टेम्प नेक्स्ट क्या था 2010, तो ये वैल्यू किसमें असाइन हो गई, टेम्प में। तो टेम्प यहाँ से हटके कहाँ आ गया, 2010 पर। अब यहाँ तक हो जाने के बाद फिर से लूप इटरेट हुआ। अब इसने देखा क्या टेम्प की वैल्यू नल है, टेम्प की वैल्यू अभी थी 2010 जो नल नहीं है, तो कंडीशन ट्रू हो गई, नॉट इक्वल्स टू नल। हम आए यहाँ पर, यहाँ एक टैब मतलब स्पेस मिला, टेम्प का इन्फो पार्ट जो अभी क्या है 10, वो प्रिंट होगा। फिर अब टेम्प को आगे ले जाना है, कैसे ले जाएंगे, उसके नेक्स्ट वाली वैल्यू उसमें डाल दें। कैसे डालेंगे, temp equals to temp next, तो टेम्प में अब क्या वैल्यू आ गई 3000। फिर से चेक किया, लूप चला, 3000 not equal to null, yes true हो गया। अंदर आए, अगेन एक टैब मिला, टैब के बाद लिखा है टेम्प का इन्फो क्या था 15।
फिर अब फिर से temp equals to temp next. तो अब क्या होगा, टेम्प के नेक्स्ट में क्या था, नल, तो टेम्प आपका यहाँ से हटके क्या हो गया, नल। फिर से अब हमारा लूप चला, टेम्प नल था तो null not equal to null, नहीं भैया नल तो इक्वल ही होता है नल के, तो कंडीशन फॉल्स हो गई और हम इस लूप से बाहर, इस एल्स से बाहर एंड फाइनली फंक्शन से बाहर। ठीक है, तो ये था हमारा डिस्प्ले फंक्शन। एक बार फिर इसको इन ब्रीफ डिस्कस कर लेते हैं। अगर स्टार्ट में ही नल है तो हम बोल देंगे लिस्ट एम्प्टी और हम बाहर आ जाएँगे। अदरवाइज स्टार्ट की जो वैल्यू है वो एक वेरिएबल में दे दी टेम्प में। ये टेम्परेरी वेरिएबल था, इसको क्यों लिया, क्योंकि इसको आगे आगे बढ़ाते जाना है। यदि हम इसको नहीं लेते और स्टार्ट को आगे आगे बढ़ाते तो हमारे ये नोट्स क्या हो जाते हैं, मिस लॉस्ट हो जाता है डेटा हमारा। इसलिए हमको एक टेम्प नाम के पॉइंटर वेरिएबल की जरूरत पड़ी, जिसको सबसे पहले हमने स्टार्ट की वैल्यू से इनिशियलाइज करवाया, फिर उसका इन्फो प्रिंट करवाया, ठीक है, और उसको आगे ले जाने के लिए उसके ही नेक्स्ट वैल्यू से उसको री इनिशियलाइज करवाया। और हर बार हमने उसको चेक करवाया कि ये नल तो नहीं है। क्यों? क्योंकि जब लास्ट वाले नोड के पास जाएँगे हम, उसके इन्फो प्रिंट करने के बाद जब टेम्प को उसकी नेक्स्ट वैल्यू से इनिशियलाइज करवाएँगे तो नल आ जाएगा उस केस में। तो जैसे ही नल मिलेगा हमें रुक जाना है, इसलिए हमने इसी को अपनी कंडीशन बना दिया। ये हमारी एग्जिट कंडीशन थी, ठीक है। सो हमने एग्जिट प्लान कर ली थी यहाँ पर कि एग्जिट कब करना है, जब टेम्प, जब तक आपका temp not equal to null हो, ये कंडीशन ट्रू होती रहे तब तक तो ये चीज चलती ही रहे, अदरवाइज हम यहाँ से एग्जिट कर जाएँ। ये था पहला केस। एंड अब हम डिस्कस कर लेंगे इंसर्ट एट द बिगिनिंग, मतलब कोई लिंक लिस्ट है हमारे पास और उसकी बिगिनिंग में किसी नोड को इंसर्ट करना है, ठीक है। शुरू करते हैं। तो हम मान लेते हैं कि हमारे पास में एक लिंक लिस्ट है, यहाँ पर ये वाली लिंक लिस्ट ले ली हमने। दूसरी क्यों ली, क्योंकि यहाँ मेरे पास स्पेस अवेलेबल नहीं थी, इसलिए हमने ये वाली लिंक लिस्ट ली है, ठीक है। तो अब ये वाली लिंक लिस्ट है, इसमें मुझे बिगिनिंग में, मतलब ये जो फर्स्ट नोड है इससे भी पहले यहाँ पर मुझे एक नोड इंसर्ट करवाना है, ठीक है। तो अभी तक हम जानते हैं कि जब भी नोड इंसर्ट करवाना है तो हमें क्या करना है, ये तीन केसेस रहते थे हमारे। सबसे पहले हम उस नोड के लिए मेमोरी एलोकेशन करवाते थे, ठीक है। जैसे ही हम मेमोरी एलोकेशन करवाते हैं तब क्या होता है, उस पर्टिकुलर नोड की मेमोरी एलोकेट हो जाती है।
उसको एक एड्रेस मिल जाता है और ये एड्रेस किसमें चला जाता है? न्यू नोड में, जो कि एक पॉइंटर वेरिएबल है। ठीक? तो न्यू keyword के थ्रू हम रन टाइम पे मेमोरी एलोकेट करवाते हैं। किस साइज़ की? जो आप यहाँ लिखोगे उस साइज़ की मेमोरी एलोकेट होगी। अगर हम इंटीजर लिखते हैं तो इंटीजर के लिए जितने बाइट्स लगती हैं मेमोरी में, उतनी एलोकेट होती। लेकिन यहाँ मैंने नोड लिखा है, क्योंकि मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया था इससे पहले वाले वीडियो में, उसका नाम मैंने नोड रखा था और उसमें मैंने दो फील्ड्स लिए थे। ये जो था, ये एक इंटीजर टाइप का डेटा टाइप वेरिएबल रहेगा और ये एक नोड का पॉइंटर रहेगा। और उस पूरे स्ट्रक्चर को नाम दिया था हमने नोड। इसलिए उस नोड के इक्विवेलेंट मुझे मेमोरी चाहिए, वो अलोकेट करवाई न्यू keyword से, और उस मेमोरी का जो भी स्टार्टिंग एड्रेस था वो स्टार्टिंग एड्रेस इस न्यू नोड नाम के पॉइंटर में आ गया है। ठीक है, अब क्या करना है, अब हम इस मेमोरी को न्यू नोड के नाम से एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो अब मैंने यूजर से कहा एंटर एलिमेंट की वैल्यू इंसर्ट करवाइए, और वैल्यू को सी इन किसमें किया, इस न्यू नोड के इन्फो पार्ट में मुझे वैल्यू पुट करनी थी। तो मान लो वैल्यू थी 50। यहाँ तक का सभी को क्लियर होगा वेयर इज आई थिंक. अब जो नई चीज है वो ये है कि इसके नेक्स्ट में क्या आना चाहिए। तो क्योंकि अभी तो हम देख पा रहे हैं कि इससे पहले ये नोड लग रहा है, इसलिए ये वाला एड्रेस आना चाहिए, है ना। लेकिन यदि हम प्रोग्रामिंग की बात करें तो कंपाइलर को जो हमारा कंट्रोल होगा एग्जीक्यूशन, उसे कैसे पता चलेगा, लॉजिक कैसे लगाएँगे हम कि यही वैल्यू आए इसमें। तो हम इसको ऐसे लॉजिक लगाएँगे कि हमेशा ये वैल्यू कौन होल्ड करके रखेगा, स्टार्ट पॉइंटर। क्यों? क्योंकि हमेशा फर्स्ट नोड का एड्रेस स्टार्ट में होता है। तो अगर इसको इसको फर्स्ट बनाना है मतलब ये सेकंड बनेगा, तो इसका जो भी एड्रेस है वो इस न्यू नोड के नेक्स्ट में आ जाएगा, राइट। वही चीज लिखी है, न्यू नोड के नेक्स्ट में क्या लिख दो, जो स्टार्ट में लिखा हुआ है, तो यहाँ आ जाएगा 2000। अब क्या हुआ, यहाँ जैसे ही लिखा हमने 2000 तो इसकी एक लिंक बन गई। अभी देखिए स्टार्ट भी इसको पॉइंट कर रहा है और न्यू नोड भी इसी को पॉइंट कर रहा है। ठीक है, अब ये तो पहली स्टेप हो गई। दूसरी स्टेप ये है कि भाई अब ये हमारा कौन सा नोड हो गया है, फर्स्ट नोड। ये प्रूफ कैसे होगा कि ये फर्स्ट नोड है, जब इसका जो एड्रेस है वो कहाँ चला जाए, स्टार्ट में। तो देखिए क्या लिखा है, स्टार्ट में कौन सी वैल्यू जाएगी, न्यू नोड की। तो अब स्टार्ट किसको पॉइंट करने लगेगा, न्यू नोड को। तो आपकी यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी 3020।
स्टार्ट में वैल्यू आ जाएगी थ्री ज़ीरो टू ज़ीरो। जैसे ही ये वैल्यू आई तो अब स्टार्ट इसको पॉइंट ना करते हुए किसे पॉइंट करने लगेगा? इस वाले नोड को। तो देखिए अब स्टार्ट इसे पॉइंट कर रहा है क्योंकि हमने इंसर्शन किया है एट द बिगिनिंग। ये नोड इसको पॉइंट कर रहा है, ये इसे एंड सो ऑन। अब यहाँ जो बात ध्यान में रखने वाली है वो ये है कि ये जो लाइंस हैं हमारी, इनका सीक्वेंस, इन दोनों का सीक्वेंस हमेशा एज इट इज होना चाहिए। मतलब पहले ये वाली लाइन, उसके बाद ये वाली स्टेटमेंट। ऐसा क्यों? तो इसको हम एक बहुत ही रियल टाइम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, है ना। ये थोड़ा सा फनी एग्जाम्पल भी है, आपको याद रहेगा हमेशा। तो देखते हैं, देखो मान लो कि आप एक हिल पर हो, ठीक है, और यहाँ पर ये खाई है, ठीक है, बहुत गहरी खाई है, और आपका एक फ्रेंड गलती से यहाँ पर अटक गया। यहाँ उसने ऐसे इसको पकड़ रखा था, पर धीरे धीरे उसका हाथ छूट रहा है। तो आपने क्या किया, आपने उसको अपना हाथ दिया, राइट। आपने उसको अपना हाथ दे करके ऊपर खींचने की कोशिश की, लेकिन क्या हुआ, एक टाइम के बाद में आपका हाथ दर्द करने लग गया, राइट। अब आपका ये हाथ दुख रहा है, दर्द कर रहा है, तो आप क्या करेंगे, क्या करेंगे? क्या हाथ छोड़ देंगे? अगर मान लो आपने सोचा कि ये हाथ दुख रहा है तो मैं इस हाथ को छोड़ दूं और दूसरा हाथ दे दूं, तो मुझे बताइए क्या जब तक आपने उस हाथ को छोड़ा और ये फिर बाद में दिया सेकंड स्टेप में, क्या तब तक वो बंदा रुकेगा वहां पर? वो तो गिर रहा था ना, उसका तो बैलेंस ही नहीं बन रहा था। तो क्या करना पड़ेगा उस केस में आपको? पहले उसे आपको ये वाला हाथ देना पड़ेगा, उसके बाद में आप ये हाथ छुड़ा सकते हो। क्यों? ताकि वो गिरे नहीं। एक हाथ आपने उसका पकड़ रखा है, लेकिन जब आपने उसको हाथ चेंज करने के लिए जब छोड़ा तो पहले आपको उसका दूसरा हाथ पकड़ना है, उसके बाद में ये वाला हाथ छोड़ना है, अदरवाइज वो खाई में गिर जाएगा। ठीक है, तो वही चीज है यहाँ पर। देखिए, जब हमारा पहले ये जो स्टार्ट पॉइंटर था ये फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा था, तभी हमने जब ये बनाई थी नई नोड, तो क्या किया था, इसका एड्रेस इसमें भी दे दिया था स्टार्ट से कॉपी करवा के, ताकि ये भी पॉइंट करने लगे। मतलब हमने ये पहला हाथ दिया हुआ था, फिर हमने दूसरा हाथ भी दे दिया। अब हमने जब दूसरा हाथ दे दिया, फिर इस पहले हाथ को यहाँ से हटा के इसको दिया। क्यों किया ऐसा? अगर डायरेक्टली मैं इसको ये हाथ दे देती तो मुझे इसकी लिंक नहीं मिल पाती, और ये सारी की जो बची हुई लिंक लिस्ट थी, जितने नोड्स, वो सब डेटा लॉस्ट हो जाता।
ठीक है, ड्राइंग ज़्यादा अच्छी नहीं है तो ये ज़्यादा अच्छा तो नहीं बना है, बट आई थिंक आपको एग्जाम्पल समझ में आया होगा और एग्जाम्पल इतना रियलिस्टिक टाइप से था कि आपको याद भी रहेगा मुझे लगता है। ठीक है, तो इसलिए एक हाथ छुड़ाने से पहले दूसरा हाथ दे दो। दैट मीन्स एक लिंक हटाने से पहले पहले उसकी दूसरी लिंक बना दी एंड देन ये लिंक हटा करके हमने क्या किया, फिर इसे फर्स्ट नोड बनाने के लिए इसका जो एड्रेस था वो स्टार्ट में डाल दिया। एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले memory allocation, then info part में वैल्यू इंसर्ट करवा लो, ठीक। उसके बाद उसके नेक्स्ट नोड में जो अभी स्टार्ट जिसे पॉइंट कर रहा है वो वाला एड्रेस लिखवा लो। स्टार्ट की वैल्यू यहाँ चली जाएगी जैसे ही, तो ये लिंक बन गई। अब क्योंकि लिंक बन चुकी है तो ये लॉस्ट नहीं होगा डेटा। अब क्या करना है, अब क्योंकि ये हमारा फर्स्ट नोड आ गया नया, तो इस वाले का एड्रेस स्टार्ट में पुट करवा दो। कैसे, start equals to new node, तो ये राइट टू लेफ्ट असाइनमेंट हो जाएगा एंड यहाँ पर हमारा फंक्शन क्लोज। सो अगर आपको एग्जाम्पल भी अच्छा लगा हो तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.